सब्सक्राइब कीजिए Gic Education चैनल को और दबाइए बेल आइकन को लेटेस्ट एजुकेशन वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Gic Education. Gic Education के आज के इस वीडियो में आपको 16 नवंबर 2018 से बनने वाले सभी करंट अफेयर्स के बारे में हम आपको बताएंगे। इससे पहले हम आपको बताना चाहेंगे, अगर आप इस करंट अफेयर्स की PDF download करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाकर PDF आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए समय ना बर्बाद करते हुए आज के करंट अफेयर्स पर चलते हैं। पहला क्वेश्चन, अमेरिका के इतिहास में पहली बार व्हाइट हाउस पर किस न्यूज़ चैनल ने मुकदमा दायर किया? तो ये दायर किया है सीएनएन न्यूज़ ने। ये क्यों दायर किया है? तो इन्होंने सीएनएन न्यूज़ ने व्हाइट हाउस के अपने रिपोर्टर जिम एकोस्टा का व्हाइट हाउस पास छीने जाने को लेकर ट्रंप समेत प्रशासन के छह लोगों पर वाशिंगटन डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में मुकदमा कर दिया है। ये किया है सीएनएन ने। इस क्वेश्चन का विकल्प सी सही है। दूसरा क्वेश्चन, भारत और जापान के बीच हाल ही में किस नाम से आयोजित संयुक्त युद्ध अभ्यास का समापन हुआ? तो ये समापन हुआ धर्म गार्डियन का। इसका समापन कब हुआ? तो ये भारत और जापान के बीच 14 नवंबर 2018 को धर्म गार्डियन संयुक्त युद्ध अभ्यास का समापन हुआ। इस युद्ध अभ्यास का आयोजन मिजोरम के वेरंट में किया गया। इस क्वेश्चन का विकल्प डी सही है। तीसरा क्वेश्चन, हाल ही में चर्चा में आए चक्रवाती तूफान का क्या नाम है जिसके चलते तमिलनाडु में हाई अलर्ट घोषित किया गया? तो ये तूफान था गज। ये तूफान किन किन राज्यों में आया था? यह आया था भारतीय नौसेना का दक्षिण तमिलनाडु और पुडुचेरी के तटों की ओर बढ़ रहे गज चक्रवाती तूफान को देखते हुए हाई अलर्ट जारी कर दिया गया। मौसम विभाग ने इन दोनों राज्यों में भारी बारिश की चेतावनी दी है। इस क्वेश्चन का विकल्प भी सही है। चौथा क्वेश्चन, अड़तीसवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले का आयोजन निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में किया जा रहा है? किया जा रहा है दिल्ली में। ये किस ता-, इसका आरंभ किस तारीख से हुआ? तो ये हुआ दिल्ली में 14 नवंबर को। इस क्वेश्चन का विकल्प सी सही है। इसमें से एक प्रश्न उठता है कि इसका उद्घाटन किसने किया? तो इसका उद्घाटन राज्य संस्कृति मंत्री महेश शर्मा ने किया। पांचवा क्वेश्चन, मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार आईएनजी ग्रुप ने किस बैंक में बाकी अपने करीब 7,200 करोड़ रुपए मूल्य की हिस्सेदारी बेचने का फैसला लिया है? तो फैसला लिया है कोटक महिंद्रा बैंक ने।
मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार आईएनजी ग्रुप ने कोटक महिंद्रा में बाकी अपने करीब 7,200 करोड़ रुपए की हिस्सेदारी बेचने का फैसला लिया है। इस क्वेश्चन का विकल्प भी सही है। छठवां क्वेश्चन, भारतीय रेलवे ने देश के कितने व्यस्त रेलवे स्टेशनों पर 100 फुट ऊंचा तिरंगा लगाने का निर्णय लिया है? तो लिया है 75 रेलवे स्टेशनों पर, जो सबसे व्यस्त रहेंगे, व्यस्त हैं, उस पर लगाने का निर्णय लिया गया है भारतीय रेलवे के द्वारा। इस क्वेश्चन का विकल्प डी सही है। सातवां क्वेश्चन, जी सेवन देशों में कौन सा पहला ऐसा देश है जिसके केंद्रीय बैंक की संपत्ति देश की पूरी अर्थव्यवस्था से भी अधिक हो गई है? तो ये गई है जापान की। इस क्वेश्चन का विकल्प सी सही है। सातवां क्वेश्चन, उत्तर पूर्वी राज्यों की समीक्षा बैठक में सभी उत्तर पूर्वी राज्यों को खुले में शौच से मुक्त करने की समय सीमा क्या तय की गई है? तो तय की है पूर्वोत्तर राज्यों की समीक्षा बैठक 14 नवंबर 2018 को गुवाहाटी असम में आयोजित की गई। उन्होंने प्रतिबद्धता जाहिर की कि वे दिसंबर 2018 तक खुले में शौच से मुक्त हो जाएंगे। तो ये दिसंबर 2018 तक। इस क्वेश्चन का विकल्प सी डी सही है। नौवां क्वेश्चन, भारत द्वारा हाल ही में लॉन्च किए गए जी सैट ट्वेंटी नाइन उपग्रह को किस सबसे वजनी रॉकेट की सहायता से छोड़ा गया? तो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने गाजा नामक तूफान के खतरे की आशंका के बावजूद आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा से संचार उपग्रह जी सैट ट्वेंटी नाइन का G S L V M K two rocket की सहायता से सफल परीक्षण किया। तो इस क्वेश्चन का विकल्प ए सही है। दसवां क्वेश्चन, हाल ही में रामायण सर्किट पर चलने वाली श्री रामायण एक्सप्रेस को किस स्थान से हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया? तो दिल्ली स्थित सफदरजंग रेलवे स्टेशन से पूरे रामायण सर्किट पर दौड़ने वाली विशेष पर्यटक ट्रेन ट्रेन श्री रामायण एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया। इस क्वेश्चन का विकल्प बी सही है। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सुझाव के लिए कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं जल्द ही अगले वीडियो के साथ उपस्थित हूँगा। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय Bharat, take care, good bye.